Hi everyone, welcome to Genique Education. तो आज आपके सामने हैं अनूप, जिन्होंने ए I R one ninety four लाया डबल ई ब्रांच से, और इस साल के ये जी टू पॉइंट ओ यूजर हैं जो आपको बहुत अच्छे से गाइड करने वाले हैं। तो सभी लोग इस सेशन को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि बहुत कुछ आपको इसमें सीखने को मिलेगा। इस बार का जो GATE का पेपर था वो थोड़ा सा इजी बनाया गया था double E point of view से, लेकिन उस इजी में भी अच्छा करना एक अलग लेवल की बात होती है। अनूप से हम वही जानने की कोशिश करेंगे कि क्या डिफरेंस था अनूप में और बाकी जो स्टूडेंट रैंक नहीं ला पाए उन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस था। जी टू पॉइंट ओ यूजर रह चुके हैं तो ये आपको बता सकते हैं कि टाइम मैनेजमेंट किस तरह से हमको फॉलो करना चाहिए, हमारी प्लानिंग क्या होना चाहिए, जेनिक किस तरह से रोल प्ले किया था इनके लाइफ में, ये सब हम लोग डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो मिलते हैं अनूप से। Hi Anup, how are you?
Uh, hello sir, first of all thank you to all the Genique team sir, uh, specially to Pankaj sir, Chandan sir and you sir. Uh, आप लोग सर मेरे मतलब GATE प्रिपरेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किए हैं। I am actually a job going student, तो मेरे को टाइम मैनेज करना बहुत एक इशू था। सो, इसलिए मैं फुल कोर्स नहीं ले पाया क्योंकि मेरे को उतना टाइम एक्चुअली मिलता नहीं था कि मैं पूरा फुल कोर्स प्रिपेयर करूं। और मैं ऑलरेडी सेल्फ स्टडी कर चुका था, uh, 2019 से एक्चुअली मैं जो प्रिपरेशन कर रहा था, बट 2019 में मेरा रैंक 932 था। At that very time I have purchase Genique का वो वीडियो कोर्स, उस समय मैं परचेज किया था, बट सर वो टाइम लैग के कारण मैं कंप्लीट नहीं कर पाया था।
Okay, आपने फुल कोर्स परचेज किया था लेकिन वो पढ़ नहीं पाए, तो फिर लेटर ऑन आपने जी टू पॉइंट ओ लिया।
um, या, या वो कंप्लीट नहीं कर पाया क्योंकि सर क्या है, जॉब में टाइम मिलता नहीं है, आ, तो वो, वो पेंडिंग रह गया था। बट उसके बाद मैं खुद, सर करके ना, कुछ 900 रैंक आया था। इन 21 में मेरा फैमिली का कुछ इश्यू हो गया था सर, मेरा मम-, अ, तो वो क्या वो मैं एग्जाम नहीं दे पाया था। तो फिर इससे 22 में फिर से, और फिर यहाँ सोचे कि हम, अ, फुल वीडियो कोर्स के लिए जाएँ कि नहीं जाएँ, फिर बोले कि अगर, अगर वो जाते हैं तो वो मैं कंप्लीट नहीं कर पाऊंगा, फिर वही इशू आएगा। सो आप लोगों ने ये अच्छा इनिशिएटिव निकाला, अ, वो क्वेश्चन प्रैक्टिस करने का। ऑलरेडी मेरा सिलेबस तो पूरा कंप्लीट हो चुका था, all I need was a practice, क्योंकि मैं, अ, ला-, जब, अ, 2019 में देखा था कि मैं सिली बहु-, बहुत सारा सिली मिस्टेक किया था, मैं अच्छा और स्कोर कर सकता था, बट I then जब मैं, अ, उसको एनालाइज किया तो फाइंड किया कि, अ, मैं प्रैक्टिस लैक कर रहा हूँ, मैं बेसिक्स is very completed, मेरा बेसिक में कोई कमी नहीं है, बट मैं कॉन्सेप्ट, अ, मतलब, अ, प्रैक्टिस का लैक था, कहीं रूट थ्री छूट जाता था, कहीं एक्स्ट्रा ऐड हो जाता था ऐसा। तो सर मैं वो फॉलो किया जी ऑप्टिमस कोर्स, और वो भी सर मैं पूरा कंप्लीट तो नहीं कर पाया, लेकिन हाँ जो मेरा वीक पॉइंट था, जैसे एनालॉग वीक पॉइंट था, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स, तो सर आप बहुत ही अच्छे से पढ़ाए थे, तो मैं 2019 में बहुत ही डीप में पूरा पढ़ा था और मेरे को उसमें पूरा कमांडिंग आ गया था। फिर डिजिटल चंदन सर एक्सेप्शनली मतलब बहुत ही अच्छे पढ़ाते हैं। और मैं यही दो तीन जैसे एनालॉग, डिजिटल और सिग्नल सिस्टम, बेसिकली यही तीन मैं जी ऑप्टिमस से पढ़ा, बाकी तो मैं ऑलरेडी पढ़ चुका था। एंड ये जो चीज़ है सर, जो ये इनिशिएटिव जेनिक लाए हैं कि क्वेश्चंस, वो भी तीन पार्ट में, योर लेवल, ये लेवल, वो जो थर्ड पहला दो पार्ट था वो तो क्वेश्चंस बहुत आसानी से बन रहे थे, लेकिन जो थर्ड लेवल जो था वो उसमें थोड़ा आ, मतलब एक क्वेश्चन के बाद थोड़ा लगता था कि कॉन्फिडेंस डाउन हो रहा है, बट then आप
तो जी टू पॉइंट ओ लेवल था ना, कंपिटिटर लेवल भी आप सोल्व कर ले रहे थे, योर लेवल तो बहुत आसान था, लेकिन जी टू पॉइंट ओ लेवल था वो थोड़ा सा उसमें दिमाग हिलता था ना।
यस यस और फिर सर चंदन सर जो बोलते थे कि ये क्वेश्चन अगर आप कर लिए तो आपका आपका प्रिपरेशन बहुत अच्छा है, तो वो पाँच में से एक ही बनता था या दो ही बनता था, बट हाँ there was a lot to learn. उसमें क्या था सर, बेसिक बहुत ही अच्छे से डील हुए थे। सो, मेरे को लगता है कि मेरे रैंक में वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है सर।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो गाइस जितने भी लोग देख रहे हैं इस चीज को समझना, रैंक लाना एक कला है, वो कला आपको सीखना होगा, वो टैलेंट आपको सीखना होगा। नॉलेज आपके पास हो सकता है बहुत अच्छा हो, लेकिन रैंक लाने के लिए आपको एक बहुत ही अच्छे तरीके से within a certain time frame हर चीज़ पे नज़र रखते हुए आपको कंप्लीट करना होता है, उस लेवल को अचीव करना होता है। तो ये सब चीज़ हम लोग डिस्कस करेंगे अनूप से। अनूप, जैसे GATE की जर्नी आपने स्टार्ट की, आपने डिटेल बताया, अब आगे आपका क्या प्लान है? लाइक आप क्या कर रहे हो, आपको आगे कहाँ जाना है, क्या प्लान है आपका?
हाँ सर, मेरे को तो टेक्निकल फील्ड में अभी रहना नहीं है, because I am already in technical field from the last four years.
अच्छा।
तो मैं देखा कि एक लेवल पे जाके ये सेचुरेट हो जाता है।
हाँ हाँ। Okay।
After that you have to go for some managerial skills and all. तो मेरा तो सर एम है कि मैं हायर स्टडीज करूँ।
हम्म।
मोस्टली uh, नीटी का मेरा प्रोग्राम है सर, नीटी या आईआईएससी से मैनेजमेंट। कैट में इसलिए नहीं दिया क्योंकि सर मेरा GATE ऑलरेडी इनिशिएशन में GATE का प्रिपरेशन था, अभी कैट स्टार्ट करें तो फिर से हमको फ्रेश करना पड़ता। तो मैं जब GATE, GATE से ऑप्शन है तो मैं इसलिए GATE पे थोड़ा फोकस किया, और जो नया स्टार्ट करने से अच्छा है कि जो ऑलरेडी कंप्लीट है वही करे।
राइट।
तो सर मेरा तो मोस्टली यही है कि मैं नीटी क्रैक करूं, बाकी लेट्स सी क्या होता है।
नहीं, बिल्कुल अच्छा है आप हायर स्टडीज़ के लिए जाओ, क्योंकि आपने ऑलरेडी जॉब कर रखा है, आपको मालूम है कि जॉब में जाकर कहाँ पे हमारा सेचुरेशन लेवल आता है और फिर फ्यूचर में हमें कहाँ दिक्कतें आती है। तो ये इंडिविजुअल कॉल होता है, लाइक आप एमबीए कर सकते हो, आप एमटेक कर सकते हो। नीटी मुंबई बहुत अच्छा इंस्टीट्यूट है, बहुत अच्छा है, वहाँ का प्लेसमेंट भी बहुत अच्छा है, आप बहुत कुछ वहाँ एक्सप्लोर कर सकते हो। तो चॉइस आपकी बहुत अच्छी है और ये सब इंडिविजुअल चॉइस है, जो लोग जाते हैं उसमें कोई भी गलत नहीं है, और जो जॉब के लिए पीएसयू जाते हैं उनमें भी कोई गलत नहीं है, सब लोग का अपना अपना लाइफ होता है।
Yes sir.
ओके, लाइक मेरा नेक्स्ट सवाल रहेगा कि GATE की प्रिपरेशन का जो सबसे बेस्ट टाइम आप क्या एक्सप्लेन करोगे हमारे जो अपकमिंग GATE एस्पिरेंट हैं उनके लिए?
सॉरी सर, एक बार फिर से रिपीट करिए।
जैसे GATE की हम प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं तो सबसे बेस्ट टाइम क्या होता है प्रिपरेशन स्टार्ट करने का? लाइक कोई सेकेंड ईयर में करता है, कोई थर्ड ईयर में करता है, कोई लेट से करता है, लास्ट सिक्स मंथ में स्टार्ट करता है। तो आपके हिसाब से जैसे एक एवरेज स्टूडेंट है तो एवरेज स्टूडेंट को कितना पहले स्टार्ट करना चाहिए?
सर जो जो second year already pass out है, जो थर्ड ईयर में भी गए हैं, तो उनके लिए तो मैं सजेस्ट करूंगा कि गो फॉर वीडियो कोर्स, क्योंकि उसमें बहुत ही डिटेल्ड है। ऐसा कुछ नहीं है कि मैं पढ़ा नहीं हूँ तो समझ नहीं पाऊंगा, बिकॉज वो जो कोर्स है उसमें सारी चीज बहुत एक्सप्लेन किया हुआ। बट ऐसा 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 नहीं है कि जो स्टार्ट नहीं किए हैं तो वो फोर्थ ईयर में स्टार्ट नहीं कर सकते, वो उस समय भी कर सकते हैं, क्योंकि मेरे को ऐसा लगता है कि सर लास्ट एट मंथ्स अगर कोई अच्छा से डेडिकेट करके पढ़ाई पे ध्यान दे तो GATE का कोर्स तो विद इन सिक्स मंथ्स में कंप्लीट हो सकता है, और last two month they can give for revisions and this test series and all. तो लास्ट एट मंथ में भी किया जा सकता है। बट I would suggest कि अभी क्या है सर, थर्ड ईयर के स्टूडेंट भी uh, मतलब सिक्स सेमेस्टर के स्टूडेंट भी अप्लाई कर सकते हैं GATE के लिए, तो बेटर रहेगा कि सेकेंड ईयर कंप्लीट होते ही आप GATE का तैयारी स्टार्ट करिए।
बिल्कुल।
अगर आपको GATE में ही आगे प्रोग्रेस करना है, अगर आपको उधर ही कैरियर बनाना है तो तो वो बेटर टाइम रहेगा, क्योंकि you will get ample time, आप जो भी गलती है उसको रेक्टिफाई कर सकते हैं। बट ये लास्ट एट मंथ में भी अगर आप डेडिकेटेड होकर पढ़ाई करें, जैसे चंदन सर और आप लोग बोलते हैं कि सब चीज भूल जाइए, चौदह घंटा टाइम दीजिए, अगर वैसा कोई डेडिकेटेड करे तो उसका रैंक विद इन फिफ्टी भी आ सकता है सर.
बिल्कुल, हम लोग का हम लोग का काम ही वही है कि जी टू पॉइंट में आप देखे होगे हम लोग तीन बार आपसे मिलते थे, ठीक है ना।
It's not a rocket science है। राइट सर,
मॉर्निंग में आपके साथ मिलते थे, फिर इवनिंग में मिलते थे, पूरा प्रॉपर प्लानिंग के साथ आपके साथ मिलते थे। और इस बार तो जी थ्री पॉइंट में और भी एक्स्ट्रा फीचर्स हम लोग ला रहे हैं। तो पॉइंट हम लोग का हमेशा से ये रहा है, कुछ भी जेनिक हमेशा कुछ क्रिएटिव कंटेंट पे काम करती है, क्रिएटिव आइडियाज पे काम करती है, और कोशिश ये करती है कि इवन एवरेज स्टूडेंट जो है वो भी बेस्ट ऑफ बेस्ट अपना दे पाए वहाँ पे। उनको बाद में रिग्रेट नहीं होना चाहिए कि हम तो मेहनत की है लेकिन उसके बाद भी हमारा क्यों नहीं आया, क्योंकि मेहनत तो सब कर रहे हैं। आप अगर देखोगे जो GATE की प्रिपरेशन करता है सब मेहनत कर रहे हैं।
right
मेहनत के अलावा भी कुछ ऐसी चीजें हैं जिस पे ध्यान रखना होता है, वो हम लोग बहुत अच्छे से सीखते हैं, सिखाते हैं और बाकी लोग को भी समझाते हैं। तो जी ऑप्टिमस में आपका जैसे जॉब था, तो जॉब के साथ अलॉन्ग विथ जॉब आपने कैसे उसको प्लान किया? क्योंकि जी ऑप्टिमस इज लाइक कि उसमें आपको पूरा रिग्रेस हम लोग रखते थे ना, और उसी का अपग्रेडेड वर्जन, उसके कुछ फीचर्स को हमने इम्प्लीमेंट किया गुरुकुल बैच में, और जो कि बहुत ही अलग चल, मतलब नेक्स्ट लेवल पे चल रहा है।
right sir.
रीजन बीइंग कि हम लोग उसमें दो बार तीन बार डेली हम लोग मॉर्निंग चार्जअप करने आते हैं, फिर असेसमेंट कर रहे हैं, लाइव रिवीजन कर रहे हैं, इवनिंग में आपका तीन से चार बार हम लोग फेसबुक पे अपडेट लेते हैं, Doubt Solving कर रहे हैं, और रात को ग्यारह बजे खुद लाइव आके पूरे दिन को कंक्लूड कर रहे हैं। तो ये एक अलग लेवल का प्लान हम लोग गुरुकुल में इम्प्लीमेंट किए हैं, जो जी ऑप्टिमस में हम लोग ऑलरेडी इंप्लीमेंट करके चेक किए तो दिखा कि नहीं इसका आउटपुट बहुत अच्छा है, जिसके वजह से आप लोग अच्छा रैंक भी ला रहे हो। बहुत लोग जी ऑप्टिमस से जी टू पॉइंट ओ से रैंक लेकर आए हैं। तो आप अलॉन्ग विद जॉब कैसे मैनेज किए थे जी जी टू पॉइंट ओ को?
हाँ सर, ऑनेस्टली अगर बोले तो लाइफ लास्ट छः सात महीना इजी नहीं था सर, क्योंकि फ्रॉम एट थर्टी से जॉब स्टार्ट होता तो उसका कोई टाइमिंग नहीं था कब वापस आना है घर, क्योंकि प्राइवेट में तो ऐसे ही है सर। बट या आपको थोड़ा स्लीप में अपने आप को कंट्रोल करना पड़ेगा। You have to get up at early, पाँच बजे उठना पड़ेगा, पाँच से आठ आप अपने टाइम दो।
राइट,
तो मेरा तो सर क्या था कि मैं जी ऑप्टिमस का जो मेरा वीक सब्जेक्ट था, जैसे एनालॉग, डिजिटल, सिग्नल सिस्टम, तो मैं इस पे काम किया। बाकी मेरा power electronics, power system already पहले से कंप्लीटेड था। आ, अगर वो सब कंप्लीट करते तो शायद मैं कंप्लीट ना कर पाता, क्योंकि सर एज पर वो जो शेड्यूल्ड है उसमें आपको मिनिमम सिक्स टू एट आवर्स तो डिवोट करना है, और मैं मुश्किल से अगर पूरा कोशिश भी करता तो चार घंटे से ज़्यादा नहीं दे पाता था।
बिल्कुल राइट।
बट या मेरा पहले का था कंप्लीट तो मेरे को वो फायदा था। बट यस, अगर आप छह घंटा डिवोट कर पाते हैं तो जी ऑप्टिमस आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल है, बहुत हेल्पफुल है। आपको और कुछ पढ़ना नहीं है। गेट्स मेरे को तो टेस्ट सीरीज भी उतना इंपॉर्टेंट नहीं लगता अगर आप ये सब क्वेश्चन कर लिए। लास्ट टेस्ट सीरीज में तो मैं तो सर सिर्फ लास्ट ट्वेंटी ईयर्स का क्वेश्चन ही बनाया था, वो क्वेश्चन सॉल्व करते थे, क्योंकि चंदन सर बार बार फोकस करते थे कि GATE में आप लास्ट प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन बनाइए। तो आप इतना अच्छा अच्छा क्वेश्चन उसमें ऑलरेडी था, कहाँ गलती कर रहे हैं वो भी आप लोग पॉइंट आउट करते थे कि ये यहाँ गलती, आपका तो आदत है ऐसे करके क्रॉस मार्क करवा देते हो, तो मैं वही गलती करता था और आप बोलते तो ये गलत है, तो वो बहुत अच्छा है।
<laughs> राइट,
मतलब sir really I like to appreciate वो जो मेथड है। वहाँ बच्चा लोगों को लगता, लगता है कि या अरे ये तो मैं गलती कर रहा हूँ और वो सर को ही पता है, तो वहाँ वो माइंड में बैठ जाता है सर कि अच्छा ये गलती मुझे नहीं करना है, तो वो सब मेरे को फायदा हुआ सर।
बिल्कुल।
तो मैं मुश्किल से तीन से चार घंटा ही निकाल पाता था, बट फिर वही बोलते हैं सर अगर जो फ्रेशर है उनको तो सिक्स आवर्स निकालना ही पड़ेगा अगर आपको अच्छा स्कोर करना है तो।
और वैसे भी अगर कोई फ्रेशर है और पहली बार GATE की प्रिपरेशन कर, करना चाह रहा है तो हम लोग यही रिकमेंड करते हैं कि आप जी ऑप्टिमस जी टू पॉइंट ओ या जी थ्री पॉइंट ओ से पहले आप एक बार फुल कोर्स को जरूर देखो, क्योंकि वहाँ पे आप देखे होगे इस चीज़ को कि जी टू पॉइंट ओ इज लाइक कि ऑलरेडी आपका बेसिक कंप्लीट है और हम आपको ऐसे क्वेश्चंस वहाँ पे करा के पूरे सब्जेक्ट को रिवाइज कराते हैं जिससे पूरा गो थ्रू हो जाता है।
राइट सर।
तो अगर कोई बंदा है जो डायरेक्टली पास करके नॉर्मल पढ़ के और जी ऑप्टिमस लेगा तो शायद उसको थोड़ा सा परेशानी वहाँ पे हो सकता है। लेकिन अगर कोई है जो पहले से थोड़ा पढ़ चुका है, GATE के लेवल पे है, बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर है, तो उनको जी ऑप्टिमस से तो अलग कुछ मिलेगा ही नहीं। जी टू पॉइंट मतलब उनके लिए एकदम आइडियल सिचुएशन क्रिएट करता है। ओके, तो लाइक अनूप, मेरा नेक्स्ट सवाल आपके साथ ये रहेगा कि जैसे हमारा सबसे जो बेस्ट जेनिक के बारे में आपको जो लगा सबसे बेस्ट, जैसे होता है कि हम लोग कंटेंट दे रहे हैं, कंटेंट तो बेस्ट ऑफ बेस्ट है ही, सब लोग देते हैं, वीडियो कोर्स हो गया, कोई भी हो गया, वो सब तो सबका रहता है। अपार्ट फ्रॉम दैट आपको क्या फील हुआ कि जेनिक कुछ एक्स्ट्रा करती है अपार्ट फ्रॉम अदर्स?
सर फॉलो अप सर बहुत अच्छा है। मतलब आप आ, जैसे हम ग्रुप में देखते हैं सर, जब क्वेश्चन कोई स्टूडेंट अगर डालते हैं कि सर ये चेक करिए, तो उसका आंसर बहुत ही इंस्टेंट आते हैं और बहुत ही क्लैरिटी में उसको समझाया जाता है कि आप यहाँ गलती किए हैं, ये सही होना चाहिए। वो मुझे लगता है कि सबसे बेस्ट है।
बिल्कुल।
आ, मुझे सर दूसरे इंस्टीट्यूट के बारे में ऐसा पता नहीं है सच, क्योंकि मैं फॉलो किया नहीं हूँ ज़्यादा, बट यस मेरे को ये सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल लगा। आ, बाकी तो कोर्स तो सर आ, बहुत ही अच्छा है, वो तो मैं सजेस्ट करूंगा दूसरे को भी लेने के लिए। और ये जी ऑप्टिमस का सर जो वो था क्वेश्चंस जो होमवर्क्स मिलते थे, वो भी एक हो सकता है दूसरे भी करते हो, बट या वो मेरे लिए नया था, तो वो मैं डेली मैं फॉलो करता था।
राइट।
वो तो मेरा टारगेट रहता था कि इसको कंप्लीट करना ही है, चाहे कुछ भी हो जाए, लाइव सेशन कर पाए चाहे नहीं, लेकिन ये होमवर्क जो है उनको तो कंप्लीट करना है। और उनको ग्रुप में मैं शेयर भी किया हूँ सर, आप लोग बहुत बार आंसर भी दिए, तो वो मेरे को लगा कि या वो बहुत ही हेल्पफुल था। क्योंकि सर जब तक आप खुद से नहीं बनाओगे, वो लाइव में क्या होता है सर, आप लोग बनाते हो तो उस समय लगता है कि ये तो बन जाएगा, लेकिन जब होमवर्क बनाते हैं तो वहां लगता है कि अरे I am lagging somewhere. तो वो जब खुद से बनाते हैं और जो ग्रुप में पोस्ट करते हैं, जब दूसरे स्टूडेंट का भी आंसर वहां आता है, तब वहां लगता है कि यार वो जो एक इनिशिएटिव है ना सर कि फॉलो अप करना और वो आंसर समझाना, वो सबसे बेस्ट था आ, मेरे हिसाब से सर।
हम्म। करेक्ट, क्योंकि हम इस चीज़ को बहुत अच्छे से समझते हैं, जेनिक टीम अच्छे से समझती है कि आपके लिए जैसे वीडियो कोर्स हमने दे दिया, एक बार स्टूडेंट वीडियो कोर्स पढ़ा, पढ़ने के बाद ऐसा नहीं कि हंड्रेड परसेंट उसका पूरा कमांड हो ही जाएगा, इट इज़ नॉट पॉसिबल किसी के लिए भी कि हंड्रेड परसेंट वो कमांड कर, कुछ ना कुछ डाउट रह ही जाएंगे। तो वो डाउट कहाँ पूछेगा? सबसे पहले चैलेंजिंग हम लोग के साथ ये था कि डाउट कहाँ पूछेगा, तो इसलिए हमने सीक्रेट फेसबुक ग्रुप लाया। और सीक्रेट फेसबुक ग्रुप में जितना Genique Education की फैकल्टी जितनी एक्टिव रहती है, शायद ही होंगे, शायद ही होंगे, हमें तो नहीं पता, हम लोग भी रिसर्च करते हैं इस फील्ड में, तो हमें पता है कि बाकी लोग उतना रिस्पॉन्ड नहीं करते, हम लोग का भी क्विक रिस्पॉन्स चलता है। गुरुकुल के अभी हम लोग के जो बच्चे हैं, जो भी बच्चे हमारे ज्वाइन किए हैं, वो सारे बच्चे बस यही बोल रहे हैं, सर आप लोग का फॉलो अप, रिस्पॉन्स, इतना क्विक रिप्लाई, ये चीज बहुत ही अच्छा लगता है सबको, क्योंकि ऑनलाइन सिस्टम में हमारे और स्टूडेंट के बीच में गैप आ गया है।
रिस्पॉन्स बहुत
ऑफलाइन में तो बहुत आसान होता था ये सब चीज करना, लेकिन ऑनलाइन में थोड़ा गैप आ गया।
right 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 sir
उस गैप को हम जितना मिनिमम कर सकते हैं उतना मिनिमम हम लोग करते हैं, राइट। तो आप क्या सजेस्ट करोगे, लाइक जो फोर्थ ईयर है, जो पास आउट है, या फिर जो थर्ड ईयर है, उनके लिए बेस्ट आपके लिए आप क्या सजेस्ट कर सकते हो कि GATE की प्रिपरेशन करने टाइम में क्या किन किन पॉइंटों का ध्यान रखना चाहिए?
right sir सर आप देखिए, पहला तो अगर वो जेनिक फॉलो कर रहे हैं तो जो शेड्यूल है, आप लोग तो शेड्यूल बना के देते हैं, वो शेड्यूल को मैक्सिमम आप ट्राई करिए कि वो हंड्रेड परसेंट फॉलो करें हम।
हो सकता है फॉलो ना हो, अगर अगर आप जॉब गोइंग स्टूडेंट हो तो हो सकता है कि आपको प्रॉब्लम है, लेकिन अगर आप जॉब नहीं कर रहे हैं तो आपको तो वो फॉलो करना है, मेक इट अ हैबिट कि वो फॉलो करना है मेरे को। दूसरा सर जो होमवर्क्स आते हैं, होमवर्क जो आप लोग देते हो आ, वो कंप्लीट करो। एक्चुअली स्टूडेंट लोग, वो मेरे भी ऐसे फ्रेंड हैं जो होमवर्क को टच नहीं करते थे सर, तो उनका कुछ रैंक 700 800 रैंक पे अटक गया।
हम्म।
मैं मैं उनको यही या
You can see the डिफरेंस ना, हम लोग जो भी चीज करा रहे हैं उसमें डिफरेंस तो दिखेगा।
राइट,
आप अ, कोई चीज ग्रांटेड ले लेते हो कि नहीं ये तो बाद में कर लेंगे, वो बाद कभी आता नहीं है क्योंकि खत्म, हाँ गेम ओवर है फिर।
वो छूट, वो टाइम नहीं मिलेगा सर आपको, वो वो तो फिर आप भूल जाओगे, आगे चले जाओगे। तो वो मैं करूँगा, होमवर्क जो मिलते हैं उनको ऑनेस्टली आप बनाइए और ग्रुप में पोस्ट करिए, उनका आंसर देखिए, आपका अप्रोच कैसा है, बाकी स्टूडेंट का अप्रोच कैसा है, क्योंकि सर वो जो दो तीन घंटे के एग्जाम होते हैं उसमें अप्रोच भी बहुत मैटर करता है। आप वो क्वेश्चन को हो सकता है सॉल्व कर ले, बट वो गिवन टाइम फ्रेम में सॉल्व कर पा रहे हैं, that that is also a matter of concern, वो आपका रैंक आगे पीछे कर सकता है।
बिल्कुल। हम्म।
तो वो आप जब तक खुद से नहीं बनाएंगे, आप टीचर के आ, मदद पे रहेंगे तो फिर वो आपके आगे में रिफ्लेक्ट नहीं होगा। एट लास्ट मैं ये बोलूंगा कि सर जो टेन इयर्स है, जो ten years actually previous years जो है, उनको बहुत ही डीप में आपको एनालाइज करना है। लास्ट टू या थ्री मंथ्स तो उनको आप पूरा उन्हीं पे दीजिए, उनको उनको छोड़ के नहीं जाना है, क्योंकि वही आपका सब कुछ है। उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। आप इस बार भी देखें बहुत सारा क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर से रिलेटेड है, तो वो भी एक कॉन्सेप्ट है। और वैसे बुक्स अवेलेबल भी है, प्रीवियस ईयर्स के, जेनिक के भी बुक्स हैं, बहुत ही अच्छे वे से एक्सप्लेन किया हुआ है, तो उसको भी फॉलो कर सकते हैं जिनके पास टाइम है। अगर जिनके पास टाइम नहीं है तो मैं तो ये बोलूंगा, अगर उनका सिलेबस कंप्लीट है, go for G Optimus course. जैसे मैं जी ऑप्टिमस कोर्स फॉलो कर रहा था सर, उसमें एम्पल क्वेश्चंस रहेंगे आपको और कुछ प्रैक्टिस, नो बुक्स, बहुत लोग बुक्स के पीछे भागते हैं, ये पढ़ना, आपके स्मार्ट स्टडी करना है सर। मैं तो ये बोलूंगा स्मार्ट स्टडी जितना अच्छा से कर पाएंगे, your this should be compact.
बिल्कुल।
आप अगर सब दस बुक पढ़ेंगे तो आप कुछ नहीं सीख पाएंगे, तो वो मैं पॉसिबल नहीं है sir.
पॉसिबल ही नहीं है ना उसमें उसमें तीन महीने में आप कैसे करोगे, it is not possible.
We are not going for PhD and research, अभी तो मेरे को GATE क्रैक करना है, तो वो कॉम्पैक्ट होना चाहिए ताकि मैं उसको रिवाइज भी कर पाऊँ।
Right.
और, और जो आप सर बार बार अपने लेक्चर में फोकस करते हो शॉर्ट नोट्स, मैं लास्ट पांच दिन बस शॉर्ट नोट्स ही पढ़ा हूँ। जो जैसे आप बत, आप तो बहुत बताते भी हो कि ऐसे शॉर्ट नोट्स बनाया जाए, बट मैं ये बोलूंगा कि जो स्टूडेंट है उनका शॉर्ट नोट्स खुद ही होना चाहिए, कैसे बनाते हैं, क्योंकि दूसरे का शॉर्ट नोट्स तो समझ में नहीं आएगा।
खुद का होना चाहिए, बिल्कुल हाँ।
तो शॉर्ट नोट्स इज बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है।
नहीं आएगा।
लास्ट क्रूशियल टाइम में आप वही रिवाइज कर पाएंगे, क्वेश्चंस भी नहीं देख पाएंगे। तो ये सब पॉइंट है जो ऑलरेडी सर आप लोग लेक्चर्स में पहले ही बता देते हो कि जो स्टूडेंट को फॉलो करना है, ब्लाइंडली फॉलो अगर करेंगे तो आपका रैंक विदिन फिफ्टी तो आने वाला है सर, आ, कोई नहीं रोक सकता।
हाँ, मतलब हमें हमें ऐसा फील हुआ इस बार हम लोग ने क्या किया ना, जो आप शॉर्ट नोट्स बता रहे हो ना, इस बार हम लोग उसी को बहुत अच्छे तरीके से एलेबोरेटिव वे में हम लोग ट्रिगर नोट्स निकाले। ट्रिगर नोट्स हम लोग पूरा डिजाइन करके स्टूडेंट को दे रहे हैं, और अलॉन्ग विद दैट जितने स्टूडेंट को जो अपने हिसाब से जिनको डाउट है, जिनको कुछ ऐसा लगता है कुछ एक्स्ट्रा ऐड करना है, तो वो भी वो ऐड कर सकते हैं।
Okay
तो बहुत सारे फीचर्स हैं जो हम लोग पिछले तीन साल से एक्सपेरिमेंट किए हैं। पहले हम लोग pd gd course लाए, फिर उसके बाद हम लोग पहले क्रैश कोर्स लाए, pd gd course लाए, फिर उसके बाद हम लोग जी ऑप्टिमस लाए, जी सेवियर लाए, जी सेवियर के बाद जी ऑप्टिमस आया, उसके बाद हम लोग लाइव क्लासेस लाए, देन हम लोग गुरुकुल बैच लाए। तो हमने पिछले तीन साल में बहुत ही अपग्रेड किया अपने आप को। देखा कि स्टूडेंट की सबसे भारी प्रॉब्लम क्या है, स्टूडेंट का क्या डिमांड। जैसे आपने अभी बताया ना, जी ऑप्टिमस जो फॉलो कर रहे थे तो उनको हम होमवर्क देते थे, तो होमवर्क देने के बाद आपने फॉलो कर लिया, लेकिन आपके कुछ दोस्त थे जो कभी होमवर्क को टच भी नहीं किए, तो उनकी 700 रैंक है, आपकी 194 है। डिफरेंस देखो कितना ज्यादा है, मतलब एक के लिए सारे ऑप्शन खुले हैं और दूसरे के लिए सारे ऑप्शन बंद हो चुके हैं, एनआईटी बस मिल सकता है।
right right
इतना डिफरेंस हो जाता है एक नॉर्मल सा होमवर्क को इग्नोर करने में। तो इस बार हमने गुरुकुल में वही चीज सीखा और हमने इम्प्लीमेंट किया। इस बार हम लोग असेसमेंट दे रहे हैं।
right
असेसमेंट का हर एक स्टूडेंट का ट्रैक होता है, रिकॉर्ड रखते हैं एक्सेल सीट में प्रॉपर, और एक्सेल सीट में रिकॉर्ड करके हम लोग देखते हैं कि कितने ने दिया कितने ने नहीं दिया।
okay that's
जिन्होंने नहीं दिया उनको वार्निंग भेजते हैं, उनको एक वार्निंग ईमेल पे जाता है कि आपने पहला असेसमेंट खो दिया, फिर दो वार्निंग जाता है, तीसरा वार्निंग में अगर कोई गए तो उनका हम लोग उसके बाद उन पर कार्रवाई करते हैं।
right
ये क्यों करना है, रीजन क्या है? लोग डर जाते हैं कि अच्छा पता नहीं Gurukul is very strict, very strict. If you want to achieve something आपको स्ट्रिक्टनेस होना पड़ेगा। अगर नहीं होगे, बाबू सुगा मुना करेंगे तो नहीं चलेगा।
right
वो बस अच्छा फील होगा, अंदर से अच्छा फील होगा, लेकिन एट द एंड आपकी रैंक नहीं आएगी। तो हमने सारे जो स्टूडेंट के डिमेरिट थे वो सबको हमने गुरुकुल में खत्म कर दिया।
right right
सुबह वही सात बजे सब लोग उठते हैं, सब लोग ए टू जेड, एक एक हंड्रेड परसेंट बच्चा, शायद ही एक दो बच्चा होगा जो नहीं उठ के हम लोग का सेशन देख रहा है, बाकी सभी लोग देखते हैं। इतना उनको हैबिट में ला दिए, जो कि हम लोग जी ऑप्टिमस से सीखे, जी सेवियर से सीखे। तो हम लोग का हमेशा ऐसा प्लान रहा है कि अपार्ट फ्रॉम कंटेंट, क्योंकि कंटेंट इज नॉट एवरीथिंग, सब लोग कंटेंट दे रहे हैं, उसके बाद भी आप कंटेंट को खोल के नहीं देख रहे हो, होमवर्क आपको मिला आप होमवर्क कर नहीं रहे हो, तो उसके लिए हमें कुछ सोचना था और दैट इज द रीजन हम लोग गुरुकुल लाए।
right
आप, आपको क्या लगता है गुरुकुल किस लेवल पे जाएगा इस बार का? अगर देखा जाए, हम लोग तो ए I R one भी लाए इस बार, ए I R four भी आया, फाइव भी आया,
सर मैं मैं तो फॉलो कर रहा था, वो पंकज सर का एक सेशन था, लाइक टॉप हंड्रेड में सिक्सटीन स्टूडेंट्स हैं, बट आई थिंक अगर ये फॉलो किया जाए, uh, अगर आपके पास टाइम है तो प्लीज फॉलो करिए और आपका रैंक विद इन हंड्रेड में और भी स्टूडेंट इंक्लूड होंगे sir, because it it's going to be more tough, student के लिए ही टफ होने वाला है ये।
राइट। हाँ ऑब्वियसली, ऑब्वियसली हमें टफ बनाना है। देखो मेरा पॉइंट ये रहता है, हम लोग का सारे का यही पॉइंट रहता है। हम लोग देखो अगर S H A marketing point of view से तो लोग डर जाएँगे, नहीं लेंगे हमारा course. That is not my concern. My concern if you are in the part of Gurukul, अगर आप गुरुकुल में आ गए तो उसके बाद आपकी रैंक निश्चित होनी चाहिए।
Right sir.
तो इस बार हम लोग इस तरह से काम कर रहे हैं, सुबह से लेकर शाम तक, मतलब रिगरस मेहनत चल रहा है, बहुत ज्यादा मेहनत चल रहा है। और हम लोग के पास ऐसा, अब देखो हम लोग रिकॉर्डेड सेशन ला दिए, तो रिकॉर्डेड सेक्शन में एडवांटेज क्या हो गया, हमारे पास टाइम इनफ है, उसी रिकॉर्डेड को हम कंटेंट को चलाते हैं, फिर से केसीएल केवीएल लाइव सेशन में चलाते तो हम एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं लगा पाते। तो रिकॉर्डेड सेशन लाए, कंटेंट बच्चा पढ़ा, कंटेंट बच्चा पढ़ने के बाद उसको हम असेसमेंट दिए, असाइनमेंट देखे, थोड़ा उसका डाउट सॉल्व किए, कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस की जरूरत है वो दे दिए, लगा कि इस कॉन्सेप्ट में प्रॉब्लम है उस पर रिलेटेड पाँच क्वेश्चंस और दे दिए। दिन भर का पूरा कंक्लूजन कि आज जैसे डाउट सेशन किसी ने पूछा ट्वेंटी डाउट्स आए सारे लोग का मिला के, तो वो डाउट किस तरीके का था उससे कंक्लूड करके रात को ग्यारह बजे एक लाइव सेशन ले लिए। तो एक पूरा कंप्लीट फीडबैक लूप हो रहा है। तो उस फीडबैक को अगर कोई पकड़ पाया और प्रॉपर अच्छे से प्लानिंग पाया तो हमको लगता है कि इस बार गुरुकुल से जो हम लोग बिलीव रखते हैं, जो हमें फील होता है कि इस बार गुरुकुल से अंडर हंड्रेड में हम लोग फिफ्टी प्लस जाएँगे, जो हमें ऐसा फील होता है जिस तरह से हम लोग एफर्ट लगा रहे हैं और जिस तरह से स्टूडेंट भी है हमारे पास, बहुत अच्छे अच्छे स्टूडेंट हैं जो एकदम ब्लाइंडली फॉलो कर रहे हैं। ऐसा बोलते हैं सर आप बोलो क्या करना है, <laughs> हम लोग बोलते हैं क्या करना है, बस तुम बस पढ़ाई करो, जो बोल रहे हैं वो करो, उसके बाद बाकी चिंता छोड़ दो। इस लेवल पे स्टूडेंट एफर्ट लगा रहे हैं कि सबसे बड़ा कंपिटिटर अगर कोई है इस बार ट्वेंटी थ्री में तो वो गुरुकुल के स्टूडेंट है।
Right right.
ये ये हम लोग इस तरह का एक बेंचमार्क सेट कर रहे हैं। आप सोचो तीन साल हुए हमारे कंपनी को, ए आर वन हम लोग इंस्ट्रूमेंटेशन में दिए, ए आर फोर आ गया, फाइव आ गया, टेन आ गया, अंडर टॉप टेन में हमारे चार लोग हैं। और उस चार स्टूडेंट में आप ये सोचो कि टॉप टेन अचीव करना बिना अच्छे कंटेंट का not possible, not possible.
And one एक स्टूडेंट सर थर्ड ईयर का स्टूडेंट है, मैं उसका देख रहा था, and he and he followed it blindly उसके।
हाँ, third year, third year blindly, एकदम ब्लाइंडली। उनको वो बहुत सारे इस बार भी हमारे गुरुकुल में ऐसे है ना कि ब्लाइंडली आ गए हैं एकदम, जैसे कि आप बोलो क्या करना है सर, हमें कुछ नहीं मालूम है। तो वैसे लोग बहुत अच्छा करते हैं जो खुद का दिमाग लगाते हैं ना, अरे कर लेंगे, अरे छोड़ो जाने तो बाद में हो जाएगा, फिर वो बाद आता नहीं है ना।
Right
एक दिन का भी आपका सेशन छूट रहा है तो you are losing six hours, और सिक्स आवर्स लूज करने का मतलब है सिक्स मल्टीप्लाइड बाई पांच दिन भी छोड़ दो थर्टी आवर्स हो जाता है, वो सर का दर्द हो जाएगा।
right right
तो हम लोग यही कोशिश करते हैं कि दिन भर पूरे अच्छे से इतना इंगेज रखे स्टूडेंट को कि आराम से वो कर ले जाएगा। और हम लोग ट्राई किए और सक्सेसफुल है हम लोग। नेटवर्क थ्योरी हमारा कंप्लीट हो रहा है आज, मोस्ट प्रोबेबली गुरुकुल में खत्म हो जाएगा नेटवर्क। तो सारे लोग हंड्रेड परसेंट कंप्लीट किए, दो असेसमेंट टेस्ट हो गया और दो असेसमेंट टेस्ट होगा। तो ये सब चीज हम लोग करके देख रहे हैं, ऐसा नहीं हवाबाजी हो रहा है, करके देख रहे हैं। और स्टूडेंट का परफॉर्मेंस नेक्स्ट लेवल का है, बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। आउट ऑफ ट्वेंटी मार्क्स सिक्सटीन मार्क्स ला रहे हैं, सेवनटीन मार्क्स ला रहे हैं अभी एट प्रेजेंट। तो ये चीज अगर कंटिन्यू चलेगी और लाइव रिविजन हमारा हमेशा चलेगा, आने वाले टाइम में सिग्नल चलेगा, तो सिग्नल के बाद हम लोग सिग्नल जब चलते रहेगा तो नेटवर्क का हम रिवीजन कराएंगे, नेटवर्क सिग्नल कंप्लीट हो गया, डिजिटल चलेगा, तो उस टाइम में नेटवर्क सिग्नल का हम लोग रिवीजन बीच में लाएंगे।
right.
तो कभी भी स्टूडेंट को भूलने नहीं देंगे। हमने जो देखा स्टूडेंट का डिमेरिट वो सब गुरुकुल में रिकवर।
कंप्लीट। तो इसीलिए हम लोग बोलते हैं कि गुरुकुल ज्वाइन करो, क्या रीजन है, इसलिए यही रीजन है जिसके वजह से, क्योंकि आपको सिर्फ कोर्स नहीं मिल रहा है, आपको एक, एक टीचर का इतना एफर्ट मिल रहा है, वो आप सोच भी नहीं सकते हो कि किस लेवल का एफर्ट कर रहा है। तो ये था हमारे साइड से गाइस, जितने लोग भी, जितने भी स्टूडेंट है वो सब देख रहे थे, तो आप सीखो अनूप से। अनूप ने भी हमारा जी टू पॉइंट ओ लिया और उस हिसाब से किस तरह से जी टू पॉइंट ओ से जो भी हम लोग कराए थे उसको ब्लाइंडली फॉलो किया, क्योंकि फॉलो अप करना बहुत जरूरी है। अगर वो फॉलो नहीं करते तो मोस्ट प्रोबेबली, जैसे आपको एक एग्जांपल मिला, इनके दोस्त अगर फॉलो नहीं कर रहे थे तो 700 800 रैंक पे आए। तो ये सब जो आप टॉपर का इसलिए देखते हो इंटरव्यू, ताकि आप इसको रिलेट करो और आप वो मिस्टेक रिपीट ना करो। इसलिए आप देखते हो कि अगर कोई मिस्टेक है तो उसको आप रिपीट ना करो। अनूप, आपका कोई अगर ऐसा मिस्टेक जो आप चाहते हो सजेस्ट करना स्टूडेंट को, अपकमिंग स्टूडेंट को, तो आप सजेस्ट कर सकते हो कि हाँ ये मिस्टेक आप रिपीट ना करना, एज सच कोई मिस्टेक?
यस सर, मेरा ऐसा था कि मैं पाँच दिन पढ़ता था, दो दिन गैप लेता था। तो मैं मैं ऐसा सजेस्ट करूंगा कि आप लोग कंटिन्यूअस रहिए। और दूसरा क्या है, थोड़ा जब एग्जाम एग्जाम दें उस समय थोड़ा अपने आप को कूल रखिए। मैं थोड़ा घबरा गया था, वो तो एज नेचर है, आदमी घबरा जाता है। तो उसके लिए थोड़ा टेस्ट सीरीज में मैं टेस्ट सीरीज ज्यादा नहीं दिया था। मैं सजेस्ट करूंगा कि एट द एंड जब आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाए तो टेस्ट सीरीज पे भी थोड़ा ज्यादा फोकस करिए, ताकि आप वो मिस्टेक कम करें। मिस्टेक उसी से आपको कम होगा। चंदन सर ऐसे बोलते थे कि टेस्ट सीरीज दो, बट मेरे मेरे को टाइम कंस्ट्रेंट था इसलिए मैं ज्यादा नहीं दिया। But I will suggest everyone go for test series. Test series जितना आप दीजिएगा उतना आपको बेनिफिट होने वाला है। दूसरा मैं ये बोलूंगा सर, मैं देखा हूँ स्टूडेंट को कि इनिशियल स्टेज में बहुत जोश रहता है, लाइक अभी जैसे स्टार्ट हुआ तो वो जोश मेंटेन रखना है अब टिल एंड, टिल फरवरी 2023, तो आपका रैंक कोई नहीं रोक सकता, विद इन हंड्रेड तो आएगा सर, नो डाउट।
<laughs> बिल्कुल। हाँ,
रैंक वन और रैंक हंड्रेड के बीच में ज्यादा नंबर का अंतर नहीं रहता, तो वो तो ठीक है, बट ये ये जोश मेंटेन करके रखना है, वो जोश को ठंडा नहीं होने देना है बस।
बिल्कुल। <laughs> नहीं, होने ही नहीं देंगे ना हम लोग, यही सब तो पूरा प्लान किया।
राइट
आपने जो दो मिस्टेक गिनाया ना, वो मिस्टेक रेक्टिफाई है गुरुकुल में।
यस
जैसे पहला मिस्टेक है कि टेस्ट सीरीज ज्यादा देना या फिर टेस्ट सीरीज का घबराने वाली बात। तो अब देखो असेसमेंट अगर हम लोग तीन चार पर सब्जेक्ट कर दे तो बारह सब्जेक्ट में कितने हो जाते हैं, अराउंड फोर्टी टू फिफ्टी असेसमेंट, जिसमें टाइमर चलेगा। हम लोग जेनिक टेस्ट सीरीज प्लेटफॉर्म पे ही ले रहे हैं, पूरा प्रॉपर टेस्ट सीरीज जैसे होता है उसी तरह से होगा, ट्वेंटी क्वेश्चन या फिफ्टीन क्वेश्चन या टेन क्वेश्चन के साथ।
ओके
तो वहां पे आपका टाइमर चलेगा, हैबिट हो जाएगी, वो रूबरू हो जाओगे कि हाँ नेक्स्ट नेक्स्ट करके किस तरह से हम लोग GATE में बैठते थे। वो इतना ज्यादा हम उसमें उसको हैबिट में ले आएंगे। फिफ्टी तो हमारे असेसमेंट हो जाएंगे पूरे सब्जेक्ट को मिला के, और उसके बाद आपका जो टेस्ट सीरीज है वो तो है ही एक्स्ट्रा, अदर इंस्टीट्यूट के भी आप ले सकते हो। तो बहुत ही हैबिट में ला देंगे हर चीज को कि डर ही नहीं लगेगा। GATE में बैठे तो वहां भी लगेगा अच्छा नॉर्मल है ये चीज, जो प्लेटफॉर्म है जिस तरह से चल रहा है वो सब नॉर्मल हो जाएगा। ये हम लोग मिस्टेक गुरुकुल में रेक्टिफाई कर चुके हैं। एंड दूसरा मिस्टेक जोश, <laughs> शायद मैं दिखा पाता बच्चों को, हम लोग सुबह का मॉर्निंग सेशन रिकॉर्ड करते हैं लेकिन कभी यूट्यूब पे नहीं डाले। मैं सोच रहा हूँ कि एक यूट्यूब पे सेशन डाल ही दूँ, मॉर्निंग में जिस तरह से बच्चे चार्ज अप रहते हैं और जो मोटिवेशन जिस तरह से चैट करते हैं, जिस तरह से मोटिवेट रहते हैं, वो जो जोश है पिछले अड़तीस दिन से, इट्स नॉट लाइक कि पाँच दिन छह दिन का बात है, पिछले थर्टी एट डेज से जितना वो चार्ज अप रहते हैं, शायद गुरुकुल के जो बच्चे देख रहे हैं कमेंट नीचे करेंगे, जितना चार्जअप रहते हैं ना वो अलग लेवल पे चार्जअप रहते हैं। उनको हमेशा मतलब उनको आदत होगी, बोलते सर अब हम लोग को आदत होगी, आप लोग को नहीं देखते तो मजा नहीं आता, उस तरह का हमने आदत बना दिया, हैबिट में कन्वर्ट कर दिया। तो ये सब चीज हम लोग रेक्टिफाई कर रहे हैं। तो माय डियर स्टूडेंट, जितने लोग भी हैं, अनूप ने आपको जो भी बताया, जो भी बताया उसको आप सीखो। हमारे से आपको इस पूरे इंटरव्यू में जो भी सीखने को मिला उसको आप इम्प्लीमेंट कीजिए। एंड यस, गुरुकुल का जो भी आप, जो लोग भी ज्वाइन करना चाहते हैं, मोस्ट प्रोबेबली कल, कल लास्ट डेट है, आप ज्वाइन भी कर सकते हो। 22 March is the last batch 2 का, उसके बाद बैच 3 जब भी आए उसमें आपको और एफर्ट लगाना पड़ेगा, क्योंकि जितना आप टाइम डिले करोगे उतना ज्यादा एफर्ट लगेगा। तो जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं, go through the website W W W dot Genique education dot in पे जाकर आप वहां से देख सकते हो, परचेज कर सकते हो। और मैं कहूंगा कि गुरुकुल में आओ, मैं नहीं कहूंगा आप नॉर्मल कोर्स ले लिए पढ़ लिए, क्योंकि हार्डली डिफरेंस है बाकी कोर्स से, बाकी प्राइस में ज्यादा डिफरेंस नहीं है, लेकिन गुरुकुल जो आपको दे देगा वो शायद ही कोई कोर्स दे पाएगा। तो इसी अच्छे नोट से हम लोग इसको एंड करते हैं। Anoop, thank you so much, आप हमारे प्लेटफॉर्म पे आए और लोगों को एक प्रॉपर गाइडेंस दिया, समझाया कि हाँ किस तरह से आपको जी टू पॉइंट ओ को आपने किस तरह से अपने लिए इम्प्लीमेंट किया और उस हिसाब से आपकी रैंक आई, जो आपने मेहनत किया उसको आपने बताया, जो आपने मिस्टेक किया उसको आपने बताया। ये सारे जो भी आपको अनूप सजेस्ट किए हैं वो सबको आप कंक्लूड करो और कंक्लूड करके अपना एक अच्छे से तैयारी करो नेक्स्ट GATE 23 के लिए, क्योंकि टाइम जो चला गया वो वापस नहीं आएगा, जो आने वाला टाइम है वो हमारा है, उसको हम सही कर सकते हैं। तो यही सब सोच के आप आगे बढ़ो और लाइफ में और अच्छा करो। अनूप, आपको भी लाइफ में ऑल द बेस्ट हमारे तरफ से। आप नीटी जाओ, जहां भी जाओ लाइफ में, आप बहुत बेस्ट ऑफ बेस्ट रहो और हमारे साथ टच में रहो, ताकि हमें भी अच्छा लगता है कि जब आप आगे अचीव करते हो लाइफ में, बहुत आगे जाते हो। हमारे पास ऐसे हैं बहुत सारे रैंकर जो लाइफ में बहुत अच्छा कर रहे हैं, तो वो लोग हमारे से इंटरेक्ट करते हैं, तो हमें भी बहुत प्राउड फील होता है कि हमारे थ्रू आप लोग इतना अचीव किए हो, कुछ एक परसेंट ही सही हमारा जो रोल रहा है, तो वो एक अच्छा फील देता है। तो इसी अच्छे नोट से हम लोग इस सेशन को क्लोज करते हैं। बाकी स्टूडेंट भी इसे सीखिए और अपने लाइफ में इंप्लीमेंट करने की कोशिश कीजिए। Thank you so much Anu, thank you.
Thank you sir, thank you, thanks a lot.